नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। देखो भाई, बिल्कुल आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। यह जो नौकरी है यह एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की नौकरी है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो आपकी मुंबई में पोस्टिंग होगी। अब आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को पूरा देखो। अगर आप इस कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की नौकरी के लिए इंटरेस्टेड नहीं है तो वीडियो को यहीं पर स्किप कर दो। तो बढ़ते हैं आगे, पूरी जानकारी आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ, एक एक चीज़ आप लोगों को बताता हूँ ताकि आप लोग क्लियर हो सकें। यहाँ पर मैं आप लोगों को नोटिफिकेशन डायरेक्टली दिखा देता हूँ कि कहाँ पर है, लेकिन उससे पहले बता दूँ इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और इसका फॉर्म है उसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दूंगा। तो यहाँ पर ये आप लोगों का जो है मेन वेबसाइट है, मेन वेबसाइट पे ही आपका सब कुछ अवेलेबल है, देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों का ये अप्लाई ऑनलाइन है। अप्लाई ऑनलाइन में आप जो है जाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको डिटेल की ज़रूरत पड़ेगी, तो डिटेल यहाँ पर ये रही। अगर लास्ट डेट की बात करूँ तो पहले बता दूँ दस चौदह दो हज़ार इक्कीस तक आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। एग्जैक्टली पुणे मेट्रो है, ये मुंबई मेट्रो का इसमें नाम दिया है, लेकिन पुणे मेट्रो में आप लोगों का यहाँ पर क्राइटेरिया होगा, क्योंकि यहाँ पर जो है जो दे रखा उसी के बारे में मैं आपको बताता हूँ। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ यहाँ पर नोटिफिकेशन पे, ताकि आपको चीज़ें मैं अच्छे तरीके से क्लियर कर सकूँ। बढ़ते हैं आगे। तो ये हमारा जो है नोटिफिकेशन है। इस नोटिफिकेशन में जो चीज़ें हैं वो बता देता हूँ। तेईस नौ दो हज़ार इक्कीस आज से फॉर्म इसका चालू है, आप देख सकते हैं। आज जो है आप लोगों की तेईस तारीख है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप लोगों का ये ऑनलाइन एप्लीकेशन है, ये मेन वेबसाइट दे रखी है, ये लास्ट डेट है, सारी चीज़ें दे रखी है। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की वैकेंसी है, दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, आईटीआई वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। और एक और चीज़ यहाँ पर मेन चीज़ क्या है कि आप लोगों को एक्सपीरियंस चाहिए, बिना एक्सपीरियंस के आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि आईटीआई के बाद एक्सपीरियंस लेना कितना ज़रूरी है। लेकिन ये जो मेट्रो की भर्तियां निकल रही है, अन्य जो बड़ी-बड़ी कंपनी भर्तियां निकाल रही है, एक बुरी बात मुझे ये लग रही है कि ये एक्सपीरियंस क्यों रख रहे हैं। एक्सपीरियंस रखने की वजह से नाइन्टी परसेंट जो बच्चे हैं ना वो हट रहे हैं और जिनके पास एक्सपीरियंस है वही अप्लाई कर रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, एक्सपीरियंस आप रखो, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की वैकेंसी आप निकाल रहे हो, उस पर एक्सपीरियंस रख रहे हो, ये गलत बात है आप लोगों की। तो सरकार से निवेदन है थोड़ा सा इस चीज़ पे ध्यान दे ताकि बच्चे जो है यहाँ पर चीज़ों को अप्लाई कर सकें। यहाँ पर कुछ वैकेंसी के लिए जो आईटीआई की है उनके लिए सबके लिए जो है एक्सपीरियंस रखा हुआ है, लेकिन जो नॉन आईटीआई की है, डिप्लोमा इंजीनियरिंग है, उनके लिए नहीं है। तो मैं यहाँ पर NCVT और SCVT दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ये भी बता देता हूँ। तो आईटीआई की जो वैकेंसी है ये दिखाता हूँ मैं आपको। सीनियर टेक्नीशियन, ये आप लोगों का ट्रैक्टर एसआई की एस वन की वैकेंसी है फॉर पुणे मेट्रो प्रोजेक्ट। तो यहाँ पर जो है आप लोगों को, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं NCVT और SCVT दोनों दे रखा है। सैलरी कम नहीं मिलेगी, सैलरी स्टार्टिंग तैंतीस हज़ार है। बारह वैकेंसी है कैटेगरी वाइज, इसे जो है देख लेना आप, डिस्क्राइब किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप लोगों की अनरिजर्व के लिए एज जो है चालीस साल रखी है, ओबीसी के लिए तिरालीस साल है और एससी एसटी के लिए पाँच साल का जो रिलैक्सेशन मिलता है उसके अकॉर्डिंग पैंतालीस साल है। आगे आप लोगों का यहाँ पर देख सकते हैं मिनिमम तीन साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए इसी फील्ड में। और कैंडिडेट को जो है रेलवे या फिर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से यहाँ पर must be working in CDA पे मैट्रिक लेवल फोर ये आप लोगों का इसमें होना चाहिए, या फिर above four at least three years आप लोगों का यहाँ पर एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दी है जो आप लोगों के काम यहाँ पर आने वाली है। उसके मेरे को तो यही बुरा लगता है यार, एक्सपीरियंस क्यों रखा है, जिसकी वजह से हमारी बहुत बड़ी फौज आईटीआई की जो है इससे अछूता रह जाती है। और यहाँ पर जो आप लोगों का और आईटीआई के यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर पाँच वैकेंसी है, सैलरी स्ट्रक्चर आप लोग देख सकते हैं, NCVT SCVT दोनों है, गवर्नमेंट से आपका रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट होना चाहिए। उसके बाद तीन साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस मांगा है और आप लोग देख सकते हैं क्राइटेरिया। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जो है और वैकेंसी है, ये आप लोगों की जो है ट्रेड आप देख सकते हैं, ये इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है। ऊपर आपका जो था मेसन ट्रेड का था, उससे ऊपर जो मैंने आप लोगों को बताया ये मैकेनिक मोटर भी आप लोगों का जो टूल मेंटेनेंस है उसका है। उसके बाद इलेक्ट्रिशियन वायरमैन एक ही कैटेगरी में। तो इस तरीके से आप लोगों को दे रखा है। बाकी की यहाँ पर जो है आप लोगों के लिए और भी ट्रेड्स हैं, इसे आप लोग देखना, फिटर के लिए भी दे रखी है, लेकिन जो मेन चीज़ है वही एक्सपीरियंस दे रखा है। तो ये चीज़ें हैं जो मोस्टली आईटीआई वाले बच्चों को पीछे खींच लेती है, इन वैकेंसी के लिए अप्लाई नहीं कर पाते। तो इसकी वजह से यार मैं मैंने तभी देखो वीडियो में आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की है, ऑनलाइन आप लोगों को फॉर्म को फिल करना है और जो है और, और should also route their application through proper channel such that it reach to uh, जो है Maha Metro within 15 days after the last date of online application. The proper channel application should reach at the following address. तो एड्रेस भी दे रखा है, ये आपको बताया भी नहीं होगा लोगों ने, इस एड्रेस पे आपको फॉर्म को भी पहुंचाना है। तो ये चीज़ें यार, ये चीज़ें देख के मुझे एक तो बहुत बुरा लगता है कि अगर आप वैकेंसी निकाल रहे हो तो उसमें एक्सपीरियंस क्यों डाल रहे हो, और अगर आप लोग एक्सपीरियंस डाल रहे हो तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे क्यों रख रहे हो। तो बहुत बड़ी संख्या में जो है बच्चे इससे पीछे हट जाते हैं। मुझे तो ये लगता है कि नाम के लिए जो है वैकेंसी निकाली है, अगर ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी ना निकाले तो वैकेंसी जो है बहुत बड़ी संख्या में बच्चे अप्लाई करें। ऊपर से एक और क्राइटेरिया देखो, फ़ी देख रहे हो आप लोग कितनी रखी हुई है, बच्चा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के लिए भी अप्लाई कर रहा है और यहाँ पर जो उसके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, प्लस आप लोग कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भी रख रहे हो, बच्चों को कभी भी धक्के दे के निकाल सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट नहीं रखोगे तो बहुत बड़ी संख्या में इसके लिए अप्लाई करेंगे, और अगर आप एक्सपीरियंस नहीं रखोगे तब भी बच्चे अप्लाई करेंगे। जैसे N R C T C वाले ने रखा है, उसके लिए कोई एक्सपीरियंस नहीं रखा, लेकिन बच्चे वहाँ पर जो है अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी रखी है। चलो कुछ तो रखा उन्होंने, एक चीज़ तो हटाई। तो अन्य डिपार्टमेंट से निवेदन है प्लीज़ ऐसा ना करें, और सरकार से भी निवेदन है प्लीज़ ऐसी चीज़ों पर जो है रोक लगाई जाए ताकि जो है बहुत बड़ी संख्या में आईटीआई वाले बच्चे अछूते ना रहे नौकरियों से। इन चीज़ों की वजह से आईटीआई वाला बच्चा जो है नौकरियों के लिए अप्लाई नहीं कर पा रहा है। तो सरकार से निवेदन है प्लीज़ एज सुन एज इन चीज़ों पे ध्यान दिया जाए ताकि हमारा देश का जो आईटीआई वाला बच्चा है वो नौकरी के लिए अप्लाई कर पाए। बाकी आप लोग जुड़े रहो यार, बहुत बड़ी संख्या में आप लोग जो है आ रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। इसी तरीके से अपडेट्स आपको प्रोवाइड करता रहूँगा जैसे हो सकेगा। Thank you so much. जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं।